अब हमने ये समझ लिया है कि बल्ब कैसे काम करता है, बैटरी कैसे काम करती है। तो हम ये देखते हैं कि इस बैटरी को बल्ब के साथ हम जोड़ेंगे कैसे। इस जब हम बैटरी को बल्ब के साथ जोड़ देते हैं, जैसे कि मेरे पास यहाँ पे एक सिंपल सा जो है उपकरण है जिसमें मैं जोड़ के दिखाऊंगा आपको। जब हम बैटरी को बल्ब के साथ जोड़ देते हैं तो हम इसको सर्किट बोलते हैं। ये एक बहुत ही बेसिक सर्किट है। एक टर्मिनल बल्ब जो बैटरी का है वो बल्ब के एक टर्मिनल से जुड़ा हुआ है, जो दूसरा टर्मिनल बैटरी का है वो बल्ब के दूसरे टर्मिनल से जुड़ा हुआ है। जैसे ही ये आपस में जुड़ेंगे बल्ब जल जाएगा और हमारा सर्किट हम कहते हैं कि कंप्लीट हो जाता है। जैसे ही सर्किट कंप्लीट होता है विद्युत का प्रवाह जो है उसमें स्टार्ट हो जाता है और बल्ब हमारा जो ग्लो करने लग जाता है। एक चीज़ का ध्यान हमें इसमें यह रखना है कि जब भी हम सर्किट जोड़ें वायर के साथ में तो कोई भी वायर जो है डिसकनेक्टेड यानी कि आपस में जो है खुला नहीं रहना चाहिए, सारे टर्मिनल्स बराबर से जुड़े होने चाहिए और जो एक एक साइड है बैटरी की उस पर बल्ब का एक ही टर्मिनल लगना चाहिए, दोनों एक तरफ जाके नहीं लगने चाहिए। अगर ये सब चीज़ें का हम ध्यान ध्यान रखेंगे तो हमारा बल्ब बहुत आसानी से जुड़ जाएगा, बहुत आसानी से जल जाएगा। अब ये बेसिक सर्किट है, मैंने आपको दिखाया। इसमें जो है हमारे पास जो एक चीज़ की कमी है वो ये है कि हमारे पास इसमें कोई स्विच नहीं है। स्विच क्या होता है? स्विच जो है जब हम सर्किट को अगर हमको बंद करना है तो हमको ये वायर आपस में अलग करने पड़ेंगे, जब हमको बल्ब को चालू करना है तो वायर को जोड़ना पड़ेगा। ये हम हाथ से भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। आप वायर को लीजिए, जोड़िए और फिर जो है उनको जब ऑन करना हो तो वापस लगा दीजिए। पर जनरली जो है हमारे घरों में या हमारे आसपास हम देखते हैं तो यहाँ पे ऐसा वायर के साथ जो है जोड़ तोड़ नहीं करते हैं, हम जो है स्विच दबाते हैं। जैसे ही हम स्विच दबाते हैं बल्ब जल जाता है, स्विच वापस दबाते हैं हम ऑफ करते हैं तो बल्ब भी ऑफ हो जाता है। तो स्विच जो है वो इस सर्किट को बनाने और मिटाने के लिए यानी कि जोड़ने के लिए और अलग करने के लिए बहुत ही एक सिंपल डिवाइस होती है, जो भी जो कि जो है तीसरा एलिमेंट है। यानी कि एक सर्किट बनाने के लिए तीन एलिमेंट है, तीन चीज़ें हैं। एक तो बैटरी चाहिए, एक आपको बल्ब चाहिए यानी लैंप चाहिए, एक आपको स्विच चाहिए। ये तीनों एलिमेंट अगर आप जोड़ेंगे तो पूरा सर्किट आपका कंप्लीट हो जाएगा।